नमस्कार, इस वीडियो में हम जानेंगे Sorghum Shoot Fly के बारे में। Sorghum Shoot Fly ज्वार में लगने वाली प्रमुख कीट में से एक है। Sorghum Shoot Fly का साइंटिफिक नेम Atherigona soccata है और इसके ऑर्डर Diptera है और इसकी फैमिली Muscidae है। तो आइए जानते हैं Sorghum Shoot Fly के बारे में, इसका होस्ट रेंज क्या है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है, इसका बायोनॉमिक्स क्या है, इसका मैनेजमेंट हम किस तरह करेंगे, इसका प्रबंधन किस तरह करेंगे, तो आइए जानते हैं। Sorghum Shoot Fly का डिस्ट्रीब्यूशन महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एवं सभी ज्वार उगाई जाने वाले क्षेत्रों में होती है। मतलब जहाँ जहाँ Sorghum की खेती है, ज्वार की खेती होती है, वहाँ वहाँ Sorghum Shoot Fly का इन्फेस्टेशन देखा गया है। Sorghum Shoot Fly का होस्ट रेंज ज्वार के अलावा मकई, मक्का, maize, sugar cane, wheat, rice, ragi में भी देखा गया है और बहुत सारी घासों, ग्रासेस में भी देखा गया है। तो आइए देखते हैं कि Sorghum Shoot Fly किस तरह से अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करती है। तो Sorghum Shoot Fly का adult whitish grey, grey female होता है, जो कि वाइटिश ग्रे कलर का होता है उसका फीमेल, और जो कि ले करता है वाइट सिगार शेप्ड एग। कहाँ ले करता है? Lower surface of leaf blade में, मोस्टली ड्यूरिंग मॉर्निंग आवर, मतलब सुबह के समय में lower surface of leaf blade में, लीफ, लीफ के पत्ते के लीफ, लीफ ब्लेड के निचली सरफेस में, निचले स्तर पे सिगार शेप्ड वाइट कलर के अंडे ले करती है उसकी फीमेल। उसके बाद जो एग होता है वो वाइट होता है, वो सिलेंड्रिकल होता है, कभी-कभी चपटी भी होती है, प्लेटेंट भी होती है। और एग का इंक्यूबेशन पीरियड कितना दिन का होता है? दो से तीन दिन का होता है। और इसका जो लार्वा मैगोट होता है वो डर्टी वाइट कलर का होता है। और एपोडस, एपोडस का मतलब उसमें पोड मतलब लेग नहीं होते, बिना लेग का होता है। तो अब मैच्योर लार्वा क्या होता है? वो येलो कलर का होता है, लगभग छः मिलीमीटर लंबा होता है और लार्वा पीरियड आठ से दस दिन का होता है और उसमें चार लार्वा स्टार होते हैं, मतलब चार लार्वा के, लार्वा के स्टेज होते हैं, मतलब चार बार मोल्टिंग होती है उसमें। इसका प्यूपेशन कहाँ होता है? तो इसका pupation base of the stem, stem के बेस में होता है और कभी और सोइल में भी होता है आठ से दस दिन के लिए। इस तरह से Sorghum Shoot Fly का लाइफ साइकिल जीवन काल सत्रह से इक्कीस दिन में कंप्लीट होता है। तो आप देख सकते हैं पिक्चर में कि Sorghum Shoot Fly किस तरह से एडल्ट Shoot Fly एग लेगी और एग का इंक्यूबेशन पीरियड कितने दिन का है? तो दो से तीन दिन का है। और दो से तीन दिन का एक के बाद उसके बाद वो चेंज हुई है लार एक के बाद मगोट में। मगोट कितने दिन का है? आठ से दस दिन का। और आप देख सकते हैं पीले कलर का लार्वा है, लगभग छः मिलीमीटर लंबा।
अब फिर लाव लार्वा, फिर होता है प्यूपा। अब प्यूपा पीरियड भी कितने दिन का होता है? आठ से दस दिन। फिर प्यूपा से एडल्ट, और इस तरह से पूरा लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है और वो जीवन काल सत्रह से इक्कीस दिन में पूरा करता है। अब हम देखेंगे किस तरह ये डैमेज करती है, डैमेजिंग सिम्टम क्या है, तो देखते हैं। तो नेचर ऑफ डैमेज क्या है, तो जो मैगोट होता है वो हेचिंग करने के बाद वो माइग्रेट करता है अपर सरफेस ऑफ लीफ में, और उसके बाद एंटर करता है कहाँ, लीफ शीथ और स्टेम के बीच में वो एंटर करता है। और रीच जब सॉइल लेवल में जब पहुंचता है तो मैगोट क्या करता है कि बोर करता है कहाँ, इनसाइड द स्टेम में। स्टेम में बोर, बोर, बोर करने के बाद मतलब छेद बनाने के बाद कट करता है ग्रोइंग पॉइंट में, जिससे कि डेड हार्ट सिम्टम कोज करता है। आप देख सकते हैं किस तरह डेड हार्ट सिम्टम यहाँ क्रिएट हुआ है। अब जो इन्फेस्टेड प्लांट कभी-कभी साइड टिलर्स भी प्रोड्यूस करते हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ साइड टिलर्स का भी प्रोडक्शन हुआ है, प्रोड्यूस हुई है साइड टिलर्स आप देख सकते हैं। इसी तरह से जो अटैक होता है वो सीवियर होता है कब, समर में, खरीफ सीजन। क्योंकि हम जानते हैं कि ज्वार का, Sorghum का खेती कब होता है, खरीफ सीजन में, और समर में भी कभी-कभी तो। लेकिन क्या, क्या होता है कि समर के दौरान जो अटैक सीवियर होता है खरीफ सीजन की अपेक्षा। तो अब हम जानते हैं कि इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, तो आइए देखते हैं इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे। तो मैनेजमेंट के लिए हम लोग रेजिस्टेंट वैरायटी, ज्वार की रेजिस्टेंट वैरायटी सी ओ वन या सी एच पंद्रह आर या स्वाति वैरायटी का उपयोग करेंगे। फिर हम लोग Sorghum को हम लोग क्या करेंगे कि अर्ली सोइंग करेंगे। जैसे ही मॉनसेट ऑफ मानसून होगा और हम लोग उसका सोइंग कर देंगे तुरंत। अब यूज़ हायर सीड रेट, हम लोग हायर सीड रेट साढ़े बारह के जी प्रति हेक्टेयर का उपयोग करेंगे, ताकि क्या हो कि Shoot Fly डैमेज सीडलिंग जो भी होंगे, पौधे होंगे, पौध जो तैयार होगा उसको हम लोग रिमूव कर सके और हम लोग टाइम थिनिंग के दौरान या फिर रेज नर्सरी के दौरान हम लोग हेल्दी सीडलिंग ट्रांसप्लांट कर पाएँ। तो अब हम देखेंगे कि अब pull out and destroy plant showing dead heart at the time of thinning. तो हम लोगों ने पिछले पिक्चर में हम लोगों ने देखा किस तरह से डेड हार्ट सिम्टम जो भी क्रिएट कर रही थी। तो डेड हार्ट सिम्टम क्रिएट करने वाले जो भी जो प्लांट होंगे हम लोग उसको पुल आउट कर देंगे और पुल आउट करके उसके बाद उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। उसी तरह हम लोग हैंगिंग टाइप और प्लास्टिक फिश मील ट्रैप का उपयोग करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम लोग फिश मील ट्रैप का उपयोग करेंगे। कितना?
बारह फिशमिल प्रति हेक्टेयर हम लोग उपयोग करेंगे। इसी तरह और जब क्रॉप कितने दिन का हो, तीस दिन का हो जाए, तब हम लोग बारह फिशमिल ट्रेप का उपयोग करेंगे प्रति हेक्टेयर। इसी प्रकार हम लोग सीड ट्रीटमेंट करेंगे, 100 के जी सीड का ट्रीटमेंट करेंगे। इमिडाक्लोप्रिड सेवेंटी डब्ल्यू एस का एक के जी, मतलब एक के जी इमिडाक्लोप्रिड सेवेंटी डब्ल्यू एस का उपयोग करेंगे, सौ के जी सीड का ट्रीटमेंट करेंगे। या फिर थाईमेथॉक्सेम का भी उपयोग कर सकते हैं, थर्टी एफ एस का एक लीटर का एक सौ के जी में। या फिर अब जब इस ये Sorghum Shoot Fly का इन्फेस्टेशन ज़्यादा हो तो हम लोग डाईमेथोएट थर्टी सी का स्प्रे कर सकते हैं, पाँच सौ एम एल, मतलब दो सौ पचास लीटर ऑफ स्प्रे फ्लूइड प्रति हेक्टेयर उपयोग करेंगे। तो इस तरह हम लोगों ने जाना Sorghum Shoot Fly के बारे में, Sorghum Shoot Fly के इन्फेस्टेशन के बारे में, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, इसका होस्ट रेंज के बारे में, उसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे। तो अब धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए pest के साथ या नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।